नमस्कार दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान reet 2022 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मित्रों, बात कर रहे हैं reet 2022 2022 के अंदर जो रीट एग्जाम होना है उसके लिए ये शिक्षा मनोविज्ञान के प्रश्न लेकर आए हैं। यहां पे देखिए मित्रों, रीट भर्ती वाले प्रश्न आप क्या करते हैं, एक अच्छी राय आपके लिए यह है कि आप जब भी क्वेश्चन आंसर पढ़ते हो या मनोविज्ञान शिक्षा मनोविज्ञान की किताब पढ़ते हो तो यह ध्यान जरूर दे लेना कि कभी भी गहराई के साथ रीट के अंदर प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, ऊपर से और सिंपल क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर आते हैं, क्योंकि जो पेपर का लेवल होता है उसी लेवल के क्वेश्चन बनकर आते हैं। और हर बार जैसे 2016, 2018, 2021 के अंदर रीट हुई है, उनके क्वेश्चन आप चेक कर लेना, इसी प्रकार के आए हैं। और इसी कारण लास्ट 2021 एग्जाम में हमने सबसे टॉप यहां पर क्वेश्चन करवाए और लगभग 90% क्वेश्चन है जो हमारे क्वेश्चनों में से डिटो उठकर आए थे दोस्तों। तो आज जो हम यहां पर लेकर आए हैं शिक्षा मनोविज्ञान के ये 50 महत्वपूर्ण प्रश्न, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। और आप जिस प्रकार नई तैयारी में जुट रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि शिक्षा मनोविज्ञान के कैसे प्रश्न एग्जाम में आने वाले हैं, उसी अकॉर्डिंग आपको करनी है तैयारी दोस्तों। तो अंत तक मेरे साथ बने रहें। और जो भी साथी रीट की तैयारी में अब लगे हैं, reet 2022 की तैयारी कर रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे मित्रों, कारक जो व्यवहार में स्थायी और अस्थायी के बीच का परिवर्तन लाता है, कौन सा कारक है? यानी कारक कौन सा है जो व्यवहार में स्थायी और अस्थायी के बीच का परिवर्तन लाता है? कौन सा है? मानसिक थकावट है, बीमारी है, परिपक्वन है या प्रशिक्षण है? कौन सा है? स्थायी और अस्थायी में परिवर्तन लाने वाला है परिपक्वन। 3 नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, साथ में कमेंट भी करते जाएं और जिन साथियों ने अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक और शेयर कर दे जल्दी से। निम्नलिखित में से कौन से तनाव कम करने, कौन से हैं जो तनाव तो कम करने और अंतर्द्वंद का समाधान की प्रत्यक्ष विधि इनमें से नहीं है। तनाव कम करने और अंतर्द्वंद का समाधान प्रत्यक्ष विधि कौन सी नहीं है? रुकावट दूर करना, दूसरा रास्ता निकालना, उदात्तीकरण, दूसरे लक्ष्य का प्रतिस्थापन। कौन सी विधि नहीं है यहां पे? प्रत्यक्ष विधि आपकी उदात्तीकरण नहीं है। 3 नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के क्षेत्र में निम्नलिखित में सबसे महत्वपूर्ण होता है। शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षक होता है, विद्यार्थी होता है, पाठ्यक्रम होता है या पाठ्य पुस्तक होती है। शिक्षा के क्षेत्र की अगर हम बात करें तो विद्यार्थी सबसे महत्वपूर्ण होता है आपका। 2 नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक पहाड़े सीख कर उसका उपयोग गुणा और भाग करने में करता है। पहले उसने क्या सीखे हैं? पहाड़े, फिर क्या कर रहा है? गुणा और भाग।
अधिगम स्थानांतरण के जिस प्रकार का यह उदाहरण है, किस प्रकार का है? मानसिक से शारीरिक है? नहीं। शारीरिक से शारीरिक? नहीं। मानसिक से मैं मानसिक मतलब पहाड़े उसने मानसिक सीखे और उनका उपयोग गुणा भाग में कर रहा है, यह भी कैसी क्रिया है? मानसिक। तो मानसिक से मानसिक अधिगम का स्थानांतरण यहां पे हो रहा है। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बाल अपराध का एक मनोवैज्ञानिक कारक नहीं है? बाल अपराध का मनोवैज्ञानिक कारक, पहला अवरुद्ध इच्छा, दूसरा संवेगात्मक असंतुलन, मानसिक संघर्ष या शारीरिक दोष। तो पूछा एक मनोवैज्ञानिक कारक नहीं है, कौन सा नहीं है? शारीरिक दोष मनोवैज्ञानिक कारक नहीं है। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है? प्राकृतिक अभिप्रेरणा का उदाहरण कौन सा नहीं? प्राकृतिक अभिप्रेरणा, प्यास प्राकृतिक अभिप्रेरणा आपकी, प्रतिष्ठा सम्मान प्राप्त करने की इच्छा, क्या यह प्राकृतिक अभिप्रेरणा है? नहीं है। सुरक्षा आपकी प्राकृतिक है, भूख आपकी प्राकृतिक अभिप्रेरणा है। दो नंबर ऑप्शन देखिए यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा में परस्पर संवाद से क्या उभर कर आना चाहिए? विवाद, सूचना, विचार या तर्क वितर्क? क्या विचार? अगर परस्पर संवाद हो रहा है मतलब वहां पर नया विचार उभर कर आना चाहिए। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, कुसमायोजित बालक अधिकांशतः पाए जाते हैं निर्धन परिवारों से, टूटे परिवारों से। कहां पर मित्रों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। तो पूछा क्या है यहां पर? कुसमायोजित बालक अधिकांशतः पाए जाते हैं दोनों से। यहां पे आपका तीन और चार, एक या और दो, दोनों या दोनों से सही है आपका तीन नंबर, एक और दो से, टूटे परिवारों और निर्धन परिवारों से। नेक्स्ट है, सहयोगी अधिगम की प्रक्रिया को बढ़ावा देने के क्रम में शिक्षक को क्या पूछा? सहयोगी अधिगम की प्रक्रिया को बढ़ावा देने के क्रम में शिक्षक को क्या करना चाहिए? समूह परियोजनाएं देनी चाहिए। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समूह में किशोरावस्था की विशेषताएं हैं? पहला देखिए, सौपन, दोस्तों को महत्व है, विद्रोह की भावना, ये किशोरावस्था की ही विशेषताएं हैं। एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, ब्रूनर ने संज्ञानात्मक विकास की तीन महत्वपूर्ण अवस्थाओं की पहचान की। निम्नलिखित में से इन अवस्थाओं के सही क्रम का चयन कीजिए। तो मित्रों, जो ब्रूनर की संज्ञानात्मक विकास की तीन अवस्थाएं हैं वो कौन-कौन सी है और उनका सही क्रम क्या है वो आपको यहां पर बताना है। पहला है प्रतीकात्मक, एनेक्टिव, ये तो गलत है। दूसरा देखिए एनेक्टिव, अनुप्रतीकात्मक और प्रतीकात्मक, यह सही है आपका, सही क्रम है ये, एनेक्टिव, अनुप्रतीकात्मक और प्रतीकात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन कोहलबर्ग के नैतिक विकास की एक अवस्था है? नैतिक विकास, कोहलबर्ग के नैतिक विकास की एक अवस्था, पहला परंपरागत नैतिकता यह है मित्रों, तो ये एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, देखिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन है जो सही नहीं है? पहला, विकास लंबवत सीधा न होकर वर्तुलाकार होता है, सही बात है ये। विकास की गति की दर एक सी रहती है, यह गलत है आपका। विकास की गति की दर एक सी नहीं रहती, तो आपका ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। सशक्त अभिप्रेरणा शीघ्र सिखाता है, हमें शीघ्र जल्दी सिखाता है, तो शीघ्र सिखाता है, चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी तार्किकता का उपयोग वाणिज्य विषय में तार्किक निष्कर्षों को बताने में किशोर अपनी क्षमता को विकसित करने हेतु करते हैं? तो यहां पे देखिए तार्किकता का उपयोग और वाणिज्य विषय की बात हो रही है, कौन सी होगी? निगमन तार्किकता होगी आपकी, चार नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से किस मनोविज्ञान को, किस मनोवैज्ञानिक को मौलिक व्यवहारवादी के रूप में वर्णित किया गया है? तो बात हो रही है मौलिक व्यवहारवादी किस मनोवैज्ञानिक को कहा जाता है? स्किनर को कहा जाता है। चार नंबर ऑप्शन यहां पर सही रहेगा। नेक्स्ट, अनुदेशन उद्देश्यों को कहते हैं, क्या कहते हैं? अनुदेशन उद्देश्यों को क्या कहते हैं? विशिष्ट उद्देश्य। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम 2022 के लिए। नेक्स्ट है, अभिकर्मित अनुदेशन है। अभिकर्मित अनुदेशन कक्षा कक्ष अधिगम, स्वतः अधिगम, अध्यापक केंद्रित अधिगम या उपरोक्त में से कोई नहीं। बात हो रही है अभिकर्मित अनुदेशन की, तो अभिकर्मित अनुदेशन होता है स्वतः अधिगम। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, यदि सूत्र एल बराबर एफ कोष्टक में है E F into P F तो बताइए, मैं एल अधिगम को अंकित करता है तो ई एफ व पी एफ किसको अंकित करता है? ई एफ व पी एफ। ई एफ करता है आपको वातावरणीय अधिगम, वातावरणीय जो अधिगम के कारक है, वातावरण के कारक, उनको ई एफ और पी एफ करता है आपके किसको? व्यक्तिगत, व्यक्तिगत जो कारक है उनको मित्रों। तो ई एफ व पी एफ वातावरणीय कारक और व्यक्तिगत कारकों को यहां पर अंकित कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वयं प्रत्यक्षीकरण एवं लोगों के प्रत्यक्षीकरण द्वारा विकसित होती है। क्या विकसित होती है? स्वयं प्रत्यक्षीकरण व एवं लोगों के प्रत्यक्षीकरण द्वारा विकसित होती है। क्या होती है? स्वयं प्रत्यय दोस्तों, तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, बच्चे में संवेगात्मक संघर्ष, बच्चे में संवेगात्मक संघर्ष उत्पन्न होता है बहुत अधिक। किससे? संवेगात्मक संघर्ष की बात हो रही है, बहुत अधिक क्रोध से होता है मित्रों ये। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा के क्षेत्र में निम्नलिखित में से सबसे महत्वपूर्ण कौन सा है? शिक्षक है, पाठ्यचर्या है, अधिगम प्रक्रिया या शिक्षार्थी? अधिगम प्रक्रिया। शिक्षा के क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण होती है आपकी अधिगम प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसवीं शताब्दी बच्चे की शताब्दी कहलाती है, यह किसने कहा? क्रो और क्रो ने कहा था बीसवीं शताब्दी बच्चों की शताब्दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्बर्ट के द्वारा दिए गए पाठ योजना उपागम के चरणों का उपयुक्त तार्किक क्रम बताइए। तो हर्बर्ट ने जो पाठ योजना के पांच चरण बताए उनका क्रम देखिए, प्रस्तावना, प्रस्तुतिकरण, तुलना, सामान्यीकरण और अनुप्रयोग। पहला रहेगा प्रस्तावना, अंतिम रहेगा अनुप्रयोग। तो यहां पर देखिए तीन नंबर वाला प्रस्तावना, प्रस्तुतिकरण, तुलना, सामान्यीकरण और अनुप्रयोग, ये सही क्रम है और ये पांच चरण है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, किसी कार्य को करने की विशिष्ट क्षमता, अभिरुचि, प्रत्यक्षीकरण, अभियोग्यता या अभिवृत्ति। किसी कार्य को करने की विशिष्ट योग्यता अभियोग्यता क्या होती है? अभियोग्यता। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, निगमन विधि के सोपानों का उचित क्रम है। क्या है? निगमन विधि के सोपानों का उचित क्रम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है एग्जाम में ये। और देखिए पहला सत्यापन, सामान्यीकरण और निरीक्षण उदाहरण।
निरीक्षण और उदाहरण, ये चारों ही है आपका। देखिए सत्यापन, सामान्यीकरण, निरीक्षण और उदाहरण, एक नंबर देखिए यहां पे आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से अनुदेशन के निर्मितवाद उपागम का तत्व नहीं है? पहला देखिए, अध्यापक के प्रस्तुतिकरण हेतु विषय वस्तु का स्पष्ट संगठन, यह निर्मितवाद, अनुदेशन के निर्मितवाद उपागम का तत्व नहीं है। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है? कौन सा? शिक्षण में सुधार किया जा सकता है, सही है। शिक्षण औपचारिक व अनौपचारिक है, यह भी है, सही है। शिक्षण विज्ञान के साथ कला भी है, यह भी है। शिक्षण अनुदेशन है, यह गलत है। ऑप्शन 4 आपका सही रहेगा। नेक्स्ट है, एक विद्यार्थी बीएड प्रवेश परीक्षा देता है और असफल रहता है, वह सबसे कहता है मैं अध्यापक बनना ही नहीं चाहता। यह उदाहरण है किसका? उदात्तीकरण, प्रक्षेपण, युक्तिकरण या तादात्मीकरण। वह अपने मन को शांत कर रहा है कि मैं अध्यापक नहीं बनना चाहता क्योंकि वो बीएड प्रवेश परीक्षा में फेल हो गया है। मतलब क्या कर रहा है? युक्तिकरण। ऑप्शन 3 सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गैने के अनुसार अधिगम का उच्चतम स्तर कौन सा है? अधिगम का उच्चतम स्तर कौन सा है? श्रृंखला अधिगम नहीं, शाब्दिक साहचर्य अधिगम नहीं, उद्दीपन अनुक्रिया माध्यम नहीं, समस्या समाधान अधिगम। गैने के अनुसार अधिगम का उच्चतम स्तर है आपका समस्या समाधान अधिगम। 4 नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 31 है, निर्मितिवाद के अनुसार एक अध्यापक की मुख्य भूमिका क्या होनी चाहिए? किस प्रकार? दार्शनिक की, नियंत्रक की, सहजकर्ता की या अनुदेशक की? सहजकर्ता की होनी चाहिए। 3 नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, सर्जनात्मकता की विशेषता होती है। क्या विशेषता होती है? सर्जनात्मकता, मौलिकता, प्रवाहशीलता, लचीलापन, तीनों है ये सर्जनात्मक की विशेषताएं। ऑप्शन 4 उपरोक्त सभी सही रहेगा, ऑप्शन 4। और सभी साथियों से 18 क्वेश्चन शेष है। अभी तक जो आपने क्वेश्चन देखे आपको ऐसा लग रहा होगा कि एग्जाम में यही क्वेश्चन आए थे या ऐसे ही क्वेश्चन आए थे। तो मित्रों इसी प्रकार रीट 2022, रीट 2022 की संपूर्ण शिक्षा मनोविज्ञान थ्योरी, क्वेश्चन आंसर और मॉडल पेपर आपको मिल जाएंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। कोई भी बालक सीखना शुरू करता है, किस दिन सीखना शुरू करता है कोई भी बालक? आपको पता है आपने जिस दिन जन्म लिया उस दिन से ही आपने सीखना शुरू कर दिया था। तो ऑप्शन देखिए आपका यहां पे 4 नंबर, अपने जन्म से ही।
अपने जन्म से ही बालक सीखना शुरू कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें मूलवर्ती संबंध संवेग से मेल नहीं खाती है? जो मूलवर्ती है वो संवेग से संबंध नहीं खा रही है। पहला पलायन बे सही है, संवेदना आश्चर्य ये नहीं है, युद्ध प्रियता क्रोध सही है, अप्रियता घृणा ये भी सही है। तो दो नंबर ऑप्शन आपका मेल नहीं खा रहा है यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा अमूर्त स्थायी भाव है? अमूर्त स्थायी भाव आदर, निवास स्थान, पशु और क्रोध। अब यहां पे पहले क्वेश्चन को पढ़ लेना, अमूर्त, अमूर्त स्थायी भाव, यहां पे आपका पहला आदर है मित्रों, तो कौन सा है? आदर वाला, एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति के विकास के संबंध में क्या सही नहीं है? क्या? देखिए यह जन्म से मृत्यु तक जारी रहता है, यह तो सही है। वृद्धि विकास का एक हिस्सा है, यह भी सही है। परिवर्तनों को देखा और मापा जा सकता है। अब क्वेश्चन को पढ़ें, विकास के संबंध में क्या सही नहीं है? क्या परिवर्तनों को हम देख सकते हैं? क्या परिवर्तनों को हम माप सकते हैं? कभी नहीं। ऑप्शन तीन सही रहेगा। यहां विकास की बात हो रही है, वृद्धि की नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षार्थी की बुद्धि लब्धि का, एक शिक्षार्थी की बुद्धि लब्धि का ज्ञान एक शिक्षक के लिए उपयोगी है। एक शिक्षार्थी की जो बुद्धि लब्धि है उसका ज्ञान एक शिक्षक के लिए उपयोगी है, क्योंकि शिक्षण कार्य को सफल एवं प्रभावी बनाने में बुद्धि लब्धि का ज्ञान उपयोगी होता है। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिए, किशोरावस्था में किशोर किशोरियां अध्ययन के साथ साथ टीवी देखना, रेडियो व ग्रामोफोन सुनना पसंद करते हैं। यह विचार किसका है? स्किनर, वुड, पियाजे या गेसल? किसका है यह विचार? पियाजे का है। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है। क्यों है मित्रों? इससे प्रत्येक शिक्षार्थी को अनुशासित करके करके लिए शिक्षकों को बेहतर अवसर मिलते हैं। तो व्यक्तिगत रूप से ध्यान देने से क्या मतलब है इसका? नहीं। शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रमों में ऐसा निर्धारित किया जाता है, यह भी सही नहीं है। बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीकों से सीखते हैं। तो मतलब प्रत्येक व्यक्तिगत बच्चे से व्यक्तिगत बच्चे पर अगर आप ध्यान दे रहे हैं प्रत्येक बच्चे पर, तो हर बच्चे की जो विकास की दर है, जो सीखने की दर है, वो अलग-अलग होती है। इसलिए मित्रों तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, मूक एवं बधिरों की बुद्धिमत्ता का परीक्षण। मूक एवं बधिरों की बुद्धिमत्ता का परीक्षण किससे होता है? मौखिक बुद्धिमत्ता परीक्षण से नहीं, अमौखिक बुद्धिमत्ता परीक्षण से सही है, निष्पत्ति परीक्षण से होता है। तो दो व तीन, चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, निम्न कथनों में से प्रत्येक के सम्मुख अभिवृद्धि दर्शाने वाले कथन के सम्मुख तो जी, विकास दर्शाने वाले कथन के सम्मुख डी लिखना है आपको। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं एक नंबर क्या है। एक छह माह के बालक में दांतों का निकलना, यह क्या अभिवृद्धि है या विकास है? यह अभिवृद्धि है मित्रों, तो इसके सामने क्या लिख दें हम? जी लिख देते हैं। आगे चलिए दो नंबर पे देखिए, तीन माह के बालक का उल्टा पलट कर पेट के बल लेटना, यह क्या अभिवृद्धि है या विकास है? क्या है मित्रों ये? ये आपका विकास को दर्शा रहा है। उल्टा पलट कर पेट के बल लेटना, ये आपका किसको दिखा रहा है? विकास दर्शाने वाला है। तो दो के सामने क्या लिख दे? डी लिख दे। एक शिशु द्वारा उसके आगे लुढ़कती वस्तु पर आंखें केंद्रित रखना, लुढ़कती वस्तु पर आंखें केंद्रित रखना क्या विकास को दर्शा रहा है ये? डी। एक तेरह वर्ष के बालक के चेहरे पर बालू का उगना, सही उत्तर। एक यहां पे मित्रों इतनी दूर है, आगे सही उत्तर आपको छांटना है। तो देखिए, एक तेरह वर्ष के बालक के चेहरे पर बालू का उगना, यह क्या है? अभिवृद्धि है या विकास? अभिवृद्धि है, तो इसमें जी लिख देते हैं। तो जी डी डी जी, यहां पे पहला तो डी आ गलत, जी सही है, डी डी जी, दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे दो संदर्भित मानववादी मनोवैज्ञानिक कौन है जिन्होंने मानव व्यक्तित्व की व्याख्या स्वयं एवं आवश्यकताओं के सिद्धांत के आधार पर की है? तो कौन से मानवतावादी मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने मानव व्यक्तित्व की व्याख्या स्वयं और आवश्यकता के सिद्धांत पर की है मित्रों? एक तो मेस्लो है, दूसरा रोजर्स है। तो पहला ऑप्शन देखिए मेस्लो एवं रोजर्स, ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, निम्न में से कौन सा परीक्षा, कौन सा परीक्षण है जो जीवन पर्यंत चलने वाले अनौपचारिक अधिगम द्वारा प्राप्त सूचनाओं पर केंद्रित है? व्यक्तित्व परीक्षण, पहला ही ऑप्शन सही है आपका, व्यक्तित्व परीक्षण है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक विशिष्ट अधिगम, एक विशिष्ट अधिगम अनुभव प्रदान करने के पश्चात अधिगम किस स्तर तक हुआ है, ये मापने हेतु निम्न में से कौन सा परीक्षण उपयुक्त है मित्रों?
विशिष्ट अधिगम अनुभव प्रदान करने के पश्चात अधिगम किस स्तर तक हुआ है यह मापने हेतु कौन सा परीक्षण? उपलब्धि परीक्षण। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्नलिखित विशिष्ट अधिगम व्यतिक्रम एवं उनके लक्षण दिए गए हैं। तो यहां पे देखिए विशिष्ट अधिगम और व्यतिक्रम है, उनके लक्षण दिए गए हैं आपको, इनको मिलाना है। डिस्प्रेक्सिया, क्या लक्षण है डिस्प्रेक्सिया का? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके। विशिष्ट लेखन व गणितीय व्यतिक्रम है ये। डिस्कैलकुलिया, डिस्केल, डिस्केकुलिया, डिस्केकुलिया मतलब विशिष्ट गणितीय व्यतिक्रम है ये। डिसलेक्सिया, आगे आ रहा डिसलेक्सिया, विशिष्ट वाचन व्यतिक्रम है। और डिसग्राफिया, डिसग्राफिया ये क्या है? लिखने संबंधी व्यतिक्रम है। तो यहां पे देखिए आपका सही ऑप्शन तीन दो चार एक, ऑप्शन तीन सही रहेगा। क्वेश्चन सैतालीस, एक विद्यार्थी अपने समकक्ष व्यक्तियों के समूह के प्रति आक्रामक व्यवहार करता है और विद्यालय के मानदंडों को नहीं मानता है। इस विद्यार्थी को जिस सहायता की आवश्यकता है, किसकी? भावात्मक क्षेत्र की सहायता की आवश्यकता है इसको। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक अधिगम के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है क्या कहलाती है? स्कीमा कहलाती है। एक नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर उनपचास, सिद्धांत जिसमें किसी समस्या के तात्कालिक समाधान को प्रमुखता दी जाती है, कौन सा सिद्धांत है? कोई समस्या उसका तात्कालिक समाधान किया जाता है, कौन सा है? सामीप्यता का सिद्धांत, अनुबंधन का सिद्धांत, सक्रिय अनुक्रिया अधिगम सिद्धांत या सूझ का सिद्धांत। कौन सा रहेगा? सूझ का सिद्धांत। चार नंबर ऑप्शन, सूझ जो सूझता है, तात्कालिक समस्या का तात्कालिक समाधान। और अंतिम क्वेश्चन, अब कमेंट करके बता देना रीट 2022 के मेरे साथियों कि 50 में से कितने क्वेश्चन आपने सही अटेंड कर लिए हैं यहां पे, और क्वेश्चन का लेवल आपको कैसा लगा। विलुप्त होना परिणाम है, अवरोध, पुनर्बलन का अभाव, तनाव या दमन। विलुप्त होना किसका? पुनर्बलन का अभाव का परिणाम होता है ये। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। तो ये थे 50 क्वेश्चन शिक्षा मनोविज्ञान रीट 2022 के लेवल के। कमेंट करके बताइए मित्रों कैसे लगे। लाइक शेयर और जो भी नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।